हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं sambhog के बारे में, यानी intercourse, sex के बारे में। देखिए, मैंने कितने सारे लोग देखे हैं जो दिन रात इसी बारे में ही सोचते रहते हैं, सुबह से लेके शाम तक, शाम से लेके रात तक, रात से लेके फिर सुबह तक। ऐसे वीडियोस दिन भर देखते रहते हैं, लेकिन sex के बारे में जब बात करने की बात आती है तो वो घबराते हैं। तो ये जो sex है या sambhog है या intercourse है, इसके बारे में बात करने के लिए बड़ी हिम्मत चाहिए, स्पेशली हमारे इंडिया में, क्योंकि it's regarded as a taboo. तो आज मैं हिम्मत कर रहा हूँ आपसे बात करने की इस बारे में। और इससे पहले भी मैंने इस टॉपिक पे बात की है। एक मेरा वीडियो है कि जिसका टाइटल है sambhog नहीं करने से क्या नुकसान होता है, तो उसका लिंक मैं description में डाल दूंगा, अगर आपने देख नहीं देखा हो तो देख लीजिएगा। काफ़ी सारे लोगों ने देखा है, आपका प्यार मिला उस वीडियो को, उसके लिए वेरी मेनी thanks. और हाँ, अगर अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो यार सब्सक्राइब कर दीजिएगा प्लीज़। आज जिस बारे में मैं बात करना चाहता हूँ वो ये है कि sex करने का या intercourse करने का या sambhog karne ka Sahi samay kaun sa hai। देखिए, हमारे बॉडी में अलग-अलग टाइप के सिस्टम्स चलते हैं, जैसे कि डाइजेस्टिव सिस्टम है। अगर हम खाना नहीं खाएं कुछ दिनों तक तो हमें वीकनेस लगती है, और खाना हमारे लाइफ में बहुत ही इंडिस्पेंसेबल होता है, उसके बिना तो हम जी नहीं सकते हैं, है ना। तो उसके लिए हमने डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ा हुआ है। और रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के आसपास घूमता है, और कोरोना ने यह हमें सिखा दिया है कि ऑक्सीजन कितना इम्पॉर्टेंट है हमारे लाइफ में, इजंट it friends. लेकिन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में और टेंथ स्टैंडर्ड की बुक्स में हमने जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ा हुआ है वो हमने पढ़ा तो है, हमें सब कुछ पता है, लेकिन reproductive system isn't required every day, like it's not a matter of life and death. जैसे आप खाना नहीं खाएं बहुत दिनों तक तो बड़ी प्रॉब्लम्स हो सकती है, अगर एक मिनट तक भी सांस नहीं लें प्रॉपरली तो प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन अगर sambhog आप लंबे समय तक नहीं भी करें तो भी कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं होगी। <clears throat> ये तो प्रॉब्लम है इस चीज़ की कि इसको आप करें या ना करें कोई प्रॉब्लम तो नहीं होने वाली है, पर एक्चुअली आप मेरे नज़रिया से देखें तो प्रॉब्लम हो सकती है। और आज मैं बात करने वाला हूँ कि sambhog करने का जो सही वक्त है वो कौन सा होता है। मतलब it's all based on a research which is which was done by Harvard University America, and रिसर्च ने ये बताया है कि सुबह छः से लेकर नौ बजे तक सबसे अच्छा समय माना गया है संभोग करने के लिए, intercourse करने के लिए। Yes, you heard it correctly, सुबह छः बजे से लेकर नौ बजे तक, रात को नहीं। देखिए, हमारे देश में ये माना जाता है कि जो संभोग या intercourse है वो लेट नाइट वाली चीज़ है, एटीन प्लस है, लेट नाइट वाली है, बच्चे बच्चे सो जाए उसके बाद ही होता है, खाना वाना हो जाता है उसके बाद होता है। बट एक्चुअली ये अमेरिकन रिसर्चर्स की अगर आप माने तो सुबह का टाइम बहुत अच्छा माना गया है। इसलिए माना गया है कि जो हार्मोन्स हमारे बॉडी के सिक्रीट होते हैं वो चरम सीमा पे, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, चाहे हम बात करें टेस्टोस्टेरॉन की जो कि मेल्स में होता है, या हम बात करें एस्ट्रोजन की जो फीमेल्स में होता है, सबसे ज़्यादा जो इसका सिक्रीशन होता है वो सुबह के समय होता है, छः से नौ बजे के बीच। इसलिए फ्रेंड्स याद रखिए कि अगर आप संभोग करना चाहते हैं तो अगर आप रात को करते आ रहे हैं तो एक बार सुबह ट्राई करिए। I understand कि अभी लॉकडाउन और ये सब स्कूल वगैरह बच्चों के स्टार्ट नहीं हुए हैं, इस कारण से भी sex लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स जा रही है लोगों की। पहले तो क्या है, बच्चे स्कूल चले जाया करते थे और फिर सुबह का टाइम आपको मिल जाया करता था, लेकिन अभी तो बच्चे आपके सिर पर बैठे हुए हैं, अभी तो स्कूल जा ही नहीं रहे हैं या ऑनलाइन क्लासेस घर पर ही ले रहे हैं। तो I am really wishing कि आगे अच्छा समय ज़रूर आएगा उन लोगों के लिए जो वेंचर करना <laughs> चाहते हैं संभोग में। अच्छा, दूसरी बात यह है कि टेस्टोस्टेरॉन लेवल जो मेल्स में होता है, टेस्टोस्टेरॉन जो है वो मेल हार्मोन होता है, मेल sex हार्मोन, और जो एस्ट्रोजन है वो फीमेल sex हार्मोन होता है। वो अमेरिकन रिसर्चर्स ने बताया है कि सुबह जो छः से नौ बजे के बीच में ये चरम पे रहता है, शाम को नहीं रहता है, रात को नहीं रहता है, दोपहर में नहीं रहता है। इसलिए आपको आनंद सबसे ज़्यादा उसी वक्त आ सकता है। लंबे समय तक आप जो है संभोग कर पाएंगे। सेक्सुअल intercourse को आपके लिए बहुत इंजॉयबल होगा वो अगर आप सुबह के समय करके देखेंगे। आप ट्राई करके देखिए। इसके लिए कुछ मैं आपको टिप्स बताता हूँ कि when you get up in the morning, इसका मतलब ये नहीं कि आप सुबह उठ रहे हैं, आप, आप उठ गए कि अरे इन्होंने बताया है तो बस सुबह छः बज गई हम शुरू कर देते हैं। Not like that, you have to make some preparations. देखिए, आप शावर ले सकते हैं सुबह, साथ में आप शावर ले सकते हैं to set the mood, and then you have to be, you have to spend a long time with your, with your wife, और the wife has to spend a longer time with the husband, and you have to be very ready. आपको ये बात ध्यान रखनी है कि आपके शरीर में से कोई स्मेल ना आ रही हो, आपको पूरी अपनी तैयारी करनी है। जब आप गर्लफ्रेंड्स और बॉयफ्रेंड्स थे मैरिज से पहले या फिर जिन लोगों की अरेंज मैरिज हुई है, जब पहले पहले आप हनीमून पे गए थे, आप कितना ध्यान रखते थे अपना अपना ध्यान रखते थे और अपने पार्टनर का ज़्यादा ध्यान रखते थे। हमेशा परफ्यूम लगाते थे उनकी पसंद का और आपके मुंह से कभी भी स्मेल नहीं आती थी, इजंट it? मिंट का यूज़ करते थे। अभी आपने क्यों ऐसा बंद कर दिया है? आपके बच्चे हो गए इसलिए? ऐसा मत करिए। देखिए, आइसक्रीम होती है ना, ऐसा कहा जाता है कि you have purchase an ice cream, you have to eat it before it melts. Your sexual life is very small part of your life. As you will grow older, you will not get that kick that you are getting today. अगर आप यंग हैं, अभी 20-25 की एज में हैं, तो really you should get involve in some sort of sexual activity. sambhog आपको करना चाहिए। Very sadly I have to say this thing कि रिसर्चर्स ये बता रहे हैं, रिसर्च वर्क ये बता रहा है कि कंट्रीज लाइक जापान, जापान में क्या हुआ है कि लोगों की जो अर्ज sex के लिए कम होती जा रही है। People aren't interested in sex, but uh, we Indians are really interested into it. This uh, three letter word which starts with S, we are really interested into it. We want to know more about it. We do our research very much and everything we are <laughs> into it very much from the very beginning. ये मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको समझना पड़ेगा कि you use that perfume, you use mint, take a little bit of exercise, keep yourself very fit. आपकी तोंदी निकल रही है and then your wife will not feel that way. और maybe the wife comes to the bed और उसके शरीर से लहसुन की स्मेल आ रही है, उसने खाना बनाया दिन भर, शाम को ये सब प्रॉब्लम्स होंगी। आप जॉब करके आएंगे, उसके बाद थके मांदे आएंगे, या हो सकता है आपकी वाइफ भी जॉब करती हो, आप थके मांदे आएंगे, you are feeling feverish as if you have you are going to die, इतने आप थके हुए हैं। Then you can't expect कि आप कुछ sex करेंगे या कुछ intercourse करेंगे, बस टीवी देखेंगे एंड वही थोड़ी लड़ाई करके सो जाएंगे। पर ऐसा मत करिए, try it out in the morning. Morning में आप फ्रेश रहेंगे, आपके हार्मोन्स, हार्मोनल, हार्मोन का जो लेवल है वो एकदम टॉप पर रहेगा, टॉप गियर पे भी आप जा सकते हैं। तो it would be very nice for you. <clears throat> मेरा ये सजेशन मान के देखिएगा आप। दूसरी बात क्या है कि अगर आप सुबह सुबह sex करते हैं 6 से 9 बजे के बीच में, ऑफिस जाने से पहले, या आपकी शॉप है, बिजनेस है, या टीचर है, या जो भी काम आप कर रहे हैं, सुबह सुबह कभी आप sex करके देखिएगा, एंडोर्फिन नाम की एक जो हार्मोन है वो हमारा बॉडी रिलीज़ करता है। ये एक हैप्पी हार्मोन होता है। आपने अपनी वाइफ को सेटिस्फाई किया है, आपने वाइफ, आपकी वाइफ ने आपको सेटिस्फाई किया है, तो आप जाएंगे ना, आपको बहुत ही खुशी महसूस होगी। और जब खुशी महसूस होगी तो आपका काम में भी मन लगेगा, काम में मन लगेगा तो आपकी उन्नति भी होगी, आपकी प्रोग्रेस होगी।
आपका ग्रोथ एंड डेवलपमेंट जो करियर में अगर रुक रहा है तो वो बिल्कुल आगे बढ़ जाएगा। लेकिन अगर आप sex नहीं कर रहे हैं सुबह तो फिर आप दुखी दुखी रहेंगे, बुझे बुझे रहेंगे। आपके पार्टनर भी हो सकता है, देखिए ये इंस्टा और फेसबुक और व्हाट्सएप का ज़माना है, ये पुराना ज़माना नहीं है। आपके, आपकी वाइफ को भी उनके पुराने फ्रेंड्स मिल सकते हैं और वाइफ को भी समझना है कि हस्बैंड के पुराने फ्रेंड्स मिल सकते हैं, तो कभी भी उनका रुझान ध्यान दूसरी तरफ जा सकता है। Then you know what happens, लड़ाइयाँ स्टार्ट होती हैं, एक दूसरे को अवॉइड करना चालू करते हैं लोग, और फाइनली कभी-कभी डिवोर्स हो जाता है, डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशन आ जाता है लाइफ में। तो ये सब अगर हटाना है तो मॉर्निंग टाइम is best. और ये समय बहुत अच्छा आ रहा है आपका, इसे गोल्डन टाइम, क्योंकि आप देखेंगे कि अब आपके बच्चे स्कूल जाना या तो शुरू कर चुके हैं या करने वाले हैं। अब सब, अ, कोरोना के जो गाइडलाइंस हैं उसमें काफ़ी जो है, अ, छूट मिल रही है, इस कारण से बच्चे जाएंगे। और सुबह के टाइम आप ट्राई करिए, एक बार आप अपने भाई की बात मान के देखिए, सिक्स टू नाइन के बीच में sex करके देखिए कितना अच्छा लगता है आपको। टिप्स मैंने बता दिया है, मिंट का यूज़ करिए, परफ्यूम का यूज़ करिए, अच्छे से नहाइए, एक जो सह स्नान कहते हैं, शावर में साथ में जाइए, और जो भी आपके हेयर वेयर हैं जहाँ भी उसको ज़रा ट्रिम कर लीजिए, जहाँ पर भी आप समझ ही रहे हैं अच्छा नहीं लगता है। कैसे आप तैयार होते थे अपनी गर्लफ्रेंड के लिए, अपनी वाइफ के लिए, जब नई नई आपकी शादी हुई थी या शादी से पहले, और वाइफ भी कैसे हस्बैंड के लिए तैयार होती थी, जब आप ऑफिस से आते थे कैसे वो आपका इंतज़ार करती थी। वही रोमांस लाइफ में वापस लेके आइए। और लाइफ बहुत शॉर्ट है फ्रेंड्स, आपको ट्राई करना है। मेरा सजेशन आप मान के देखिए, आपको बहुत फ़ायदा होगा। एक और मेरा सजेशन मान के देखिएगा कि ये जो सब्सक्राइब का बटन है इसको दबा दीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा। हो सकता है आपके किसी फ्रेंड्स को इस चीज़ की ज़रूरत हो, इससे काफ़ी फ़ायदा मिले, तो फ्रेंड्स से शेयर भी करिएगा, राइट। तो that is all for the day. फिर किसी और दिन ऐसे ही किसी ज्वलंत टॉपिक के साथ फिर आपसे मिलता हूँ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।